Good morning to all of you. आइए आज का वीडियो में हम लोग थ्री डी सिस्टम के मदद से किसी भी कॉम्प्लेक्स टॉपिक को आसानी से कैसे ब्रेन में सेट करें देखते हैं। आज का इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे बायोलॉजी का दो ऐसा टॉपिक जिससे लगातार paramedical, BSC NURSING या नर्सिंग का किसी भी एग्जाम में लगातार हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसी टॉपिक को आज हम लोग थ्री डी डायग्राम की मदद से आपके दिमाग में सेट करेंगे। इस टॉपिक को पढ़ाने से पहले जब भी मैं बैच में पढ़ाता हूं तो सबसे पहले आपको प्रजनन तंत्र यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम चैप्टर पढ़ाया जाता है, उसके बाद इस टॉपिक को अपन समझाते हैं। तो जब भी आपका RANKERS BATCH स्टार्ट होगा तो उसमें हम लोग सबसे पहले इस टॉपिक को डीपली में रिप्रोडक्टिव सिस्टम में समझेंगे। उसके बाद थ्री डी डायग्राम के मदद से ये जितने भी मेथड है, सर्जिकल मेथड और नेचुरल मेथड, ये हर एक मेथड आपको समझाया जाएगा। तो बच्चों, RANKERS BATCH के बारे में जैसे थोड़ा सा बात आया तो समझ लेते हैं कि RANKERS BATCH Study India Adda का प्रीमियम बैच है, जिसने हर एक साल ये साबित किया है कि लगभग सभी डिस्ट्रिक्ट से टॉपर्स paramedical में प्रोड्यूस करता है। और इस बैच में आपको बहुत सारे फीचर दिए गए हैं। तो जो स्टूडेंट चाहते हैं कि paramedical में 2024 में टॉप 100 में आना, तो आप इस बैच में इनरोलमेंट ले सकते हैं। इनरोलमेंट लेने के लिए इस नंबर पे कॉल करें या फिर Study India Adda app Google Play Store से डाउनलोड कर ले। एक बात ध्यान दीजिएगा कि आप सभी के लिए एक प्रोमो कोड भी जारी किया गया है, थ्री डी जो वीडियो अपलोड किया गया है इसके जरिए एस आई ए हंड्रेड। इस वीडियो को देखने के बाद जो student S I A hundred coupon code लगाएंगे उनको 100 रुपया का डिस्काउंट भी मिलेगा सारे कोर्सेज में। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि RANKERS BATCH ऑलरेडी पहला स्लॉट जो होता है वो फुल हो चुका है, दूसरे स्लॉट में बहुत ही कम फी, बहुत ही कम सीट बचे हुए हैं, तो आप जितना जल्द हो सके आप अपना एनरोलमेंट ले सकते हैं। ये सारा फैसिलिटी RANKERS BATCH की है। अब हम लोग टॉपिक की ओर मूव ऑन करते हैं। अक्सर हर एक देश पॉपुलेशन से परेशान है, यानी हर एक देश चाहती है कि अनवांटेड प्रेगनेंसी को कंट्रोल किया जाए। यानी आपने सुना होगा कि पहले टीवी में ऐड भी आते हैं थे, हम दो हमारे दो। कोई कोई देश में ये ये नारा चलता है कि हम दो हमारे एक, ठीक है। तो प्रेगनेंसी यानी अनवांटेड प्रेगनेंसी को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे मेथड हैं, उसी में से एक मेथड सर्जिकल मेथड, जिसे हम लोग स्टरलाइजेशन भी बोलते हैं, जिसे हिंदी में बांध्याकरण बोलते हैं। आइए इस मेथड को हम लोग समझते हैं।
इसमें जनरली मैं आपको दो मेथड बताऊंगा, ट्यूबेक्टोमी और वैस्कोटोमी के बारे में। ये दोनों मेथड से लगातार पिछले साल क्वेश्चन आपको जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन paramedical के बनाइएगा, BSC NURSING के बनाइएगा, तो वहां पे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि वैस्कोटोमी किस में होता है, मेल में होता है या फीमेल में होता है, ट्यूबेक्टोमी किस में होता है, मेल में होता है या फीमेल में होता है, वैस्कोटोमी में कौन सा पार्ट्स को कट करके टाई करते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए हम लोग इसी चीज को समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वैस्कोटोमी। ठीक है, मैं उतना डीपली में नहीं जाऊंगा ताकि आपके, आ, आपको कंफ्यूजन हो, क्योंकि अगर आप इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी प्रजनन तंत्र पढ़कर आए होंगे तो आपको थोड़ा सा कम कंफ्यूजन होगा। ठीक है, तो मैं उतना डीपली में ना जाकर इस टॉपिक को बहुत ही आसानी तरीका से समझाने वाला हूं। जो स्क्रीन पे लिखा हुआ उसे सबसे पहले आपको पढ़ना है। वैस्कोटोमी यानी पुरुष नसबंदी। पहला क्वेश्चन पूछे जाएगा कि वैस्कोटोमी किसमें होता है, तो वैस्कोटोमी पुरुष में होता है, मेल में होता है। Vasectomy is an elective surgical procedure है। ये कैसा प्रोसीजर है, ये कैसा मेथड है, तो ये सर्जिकल मेथड है। ठीक है, ये किसके लिए है, मेल के लिए है। और एक बड़ी चीज है, जो दोनों मेथड मैं आपको बता रहा हूं, ये परमानेंट कंट्रासेप्शन मेथड है। यानी कहने का मतलब ये जो है, एक बार किसी इंसान में वैस्कोटोमी हो गया तो उसे वो रिवर्स नहीं कर सकता है। ठीक है, यानी ये एक तरह का परमानेंट मेथड है। ड्यूरिंग प्रोसीजर क्या होता है कि मेल का वासा डिफरेंस, कौन सा पार्ट, ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेल का वासा डिफरेंस यानी जिसे हम लोग बोलते हैं शुक्रवाहक नालिका। वासा डिफरेंस को हिंदी में क्या बोला जाता है, शुक्रवाहक नालिका को क्या किया जाता है, कट करके उसे जोड़ दिया जाता है या फिर सील कर दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है, क्योंकि वहां से स्पर्म जो है वो बाहर यूरेथ्रा के थ्रू होते हुए बाहर ना निकले। ठीक है, ऐसा क्यों करते हैं, जब स्पर्म बाहर नहीं निकलेगा तो जाहिर सी बात है फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो कोई भी फीमेल प्रेग्नेंट नहीं होगी, तो जब फीमेल प्रेग्नेंट नहीं होगी तो आगे जो है वो पॉपुलेशन नहीं बढ़ेगा। ठीक है, तो जो इंसान या फिर जो भी ह्यूमन बीइंग जो चाहता है कि मुझे अब अपने संतान को आगे नहीं बढ़ाना है, तो अगर पुरुष चाहे तो पुरुष वैस्कोटोमी करवा सकता है। कुछ इस टाइप से होता है। ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये टेस्टिस है जहां से स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, और यहां से स्पर्म फॉर्मेशन होते हुए रेटे, रेटे टेस्ट वासा एफरेंसिया, उसके बाद रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद वासा डिफरेंस, ये जो पोर्शन है, इसे हम लोग वासा डिफरेंस बोलते हैं, जिसे हम लोग शुक्रवाहिका ना, नाली बोलते हैं। इससे क्या किया जाता है, काट करके यहाँ पे डॉक्टर के द्वारा, एक मेडिकल प्रोफेशनल मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा इसे काट करके क्या कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है। दोनों एंड को जोड़ देने से स्पर्म इधर तो पास आउट नहीं होगा, तो जब स्पर्म पास आउट नहीं होगा तो ड्यूरिंग इंटरकोर्स, इंटरकोर्स के दौरान जो है वो फीमेल के बॉडी में स्पर्म नहीं जाएगा, तो इससे क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा। ये कैसा मेथड है, ये परमानेंट मेथड है, यानी एक बार किसी में हो गया बांध्यकरण तो वो चाहेगा कि मुझे बाद में चाइल्ड की आवश्यकता है, तो फिर भी वो चाइल्ड नहीं पैदा कर सकता है। ये रिवर्सेबल मेथड नहीं है, इरिवर्सेबल मेथड है बच्चों, ठीक है। ये चीज समझ में आ गया। इसे आइए थोड़ा सा थ्री डी डायग्राम की मदद से आपको समझ में और अच्छे तरीका से दिमाग में आपको सेट होगा, ठीक है। देखिए आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये है क्या, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। इसे क्या बोलते हैं, इस पार्ट को हम लोग पेनिस बोलते हैं, ठीक है। इस पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, पेनिस बोलते हैं। और ये जो नीचे वाला पार्ट है ये टेस्टिस है। हमारे शरीर में दो टेस्टिस होता है, ठीक है। टेस्टिस का काम होता है स्पर्म का फॉर्मेशन करना। ये जो व्हाइट कलर का फ्लूइड आप देख रहे हैं ना, ये स्पर्म है, ठीक है। तो स्पर्म का पासेस देखिए, स्पर्म जो है वासा एफरेंसिया, रेटे टेस्टिस, एपिडाइडेमिस को पार करते हुए वासा डिफरेंस में आता है। एपिडाइडेमिस, रेटे टेस्टिस, ये सब का फंक्शन जब मैं आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ाऊंगा तो बहुत ही अच्छे तरीका से पॉइंट बाय पॉइंट हर एक चीज को लिखवाऊंगा। आइए इसे सबसे पहले समझिए। तो देखिए क्या होता है कि स्पर्म जो है, आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि वासा डिफरेंस में स्पर्म पहुंच गया, ठीक है। वासा डिफरेंस में ये व्हाइट कलर का फ्लूइड, एक मिनट एक मिनट आगे मत बढ़ो, ठीक है, यहाँ पे पहुंच गया। अब डॉक्टर लोग क्या करता है कि भाई हमें तो स्पर्म और एग को मिलने से रोकना है, तभी तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, निषेचन नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाता है कि इस यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे कट लगा दिया जाता है, ये साइड और ये साइड दोनों नली में, ठीक है। दोनों नली जो है शुक्र बाहिका बाहिका नली जिसे वासा डिफरेंस बोला जाता है, इसे कट कर दिया जाता है और डॉक्टर के द्वारा यहाँ पे सील कर दिया जाता है, टाई कर दिया जाता है, ठीक है। तो जब यहाँ पे कट और टाई कर दिया जाएगा तो ये जो व्हाइट वाला स्पर्म है, ये जो व्हाइट कलर का स्पर्म है, आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये स्पर्म इधर नहीं जाएगा। तो जाहिर सी बात है जब इधर ये स्पर्म नहीं जाएगा तो ऐसे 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 इधर स्पर्म आएगा ही नहीं। तो ड्यूरिंग इंटरकोर्स, इंटरकोर्स के दौरान स्पर्म जो है वो पेनिस से नहीं निकलेगा। तो जाहिर सी बात है जब स्पर्म फीमेल के बॉडी में नहीं जा रहा है तो ये फर्टिलाइजेशन करेगा, फर्टिलाइजेशन नहीं करेगा, है ना बच्चों, ये फर्टिलाइजेशन निषेचन नहीं करेगा, ठीक है। तो इस मेथड से हम लोग प्रेगनेंसी को कंट्रोल कर सकते हैं। आइए अब हम लोग समझते हैं, ये तो सर मेल बॉडी में हो गया। फीमेल बॉडी में कौन सा मेथड होता है उसके बारे में बात करते हैं। फीमेल बॉडी में जो मेथड होता है उसे हम लोग ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं। ट्यूबेक्टोमी या फिर ट्यूबल लाइगेशन बोलिए, ठीक है। फीमेल बॉडी में इसे ट्यूबेक्टोमी या फिर ट्यूबल लाइगेशन बोलते हैं। ये भी एक परमानेंट मेथड है, इसे भी हम लोग रिवर्स नहीं कर सकते हैं। एक बार कोई फीमेल नसबंदी करवा लेती है तो वो बच्चा पैदा करने का टेंडेंसी को लूज कर देती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, फैलोपियन ट्यूब जिसे अंडवाहिका नली बोला जाता है, इसे ब्लॉक कर दिया जाता है या फिर उसे क्लिप कर दीजिए या फिर उसका कुछ पार्ट को रिमूव कर दीजिए, ठीक है। ऐसा करने से क्या होता है कि जो ओवम ओवरी होता है बच्चों, ओवरी से जो एग बनता है जिसे ओवम बोलते हैं, वो यूटेरस में नहीं आ पाता है, ठीक है। तो आगे मैं आपको थ्री डी माध्यम से आपको इसे समझाऊंगा। इसे हम लोग ट्यूबल लाइगेशन भी बोलते हैं, ये एक तरह का परमानेंट मेथड है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि ट्यूबेक्टोमी किस में होता है, तो ट्यूबेक्टोमी जो है वो महिला में होता है। ट्यूबेक्टोमी में कौन सा ऑर्गन या कौन सा पार्ट को कट करके टाई किया जाता है, तो याद रखिएगा फैलोपियन ट्यूब। ये दो क्वेश्चन जो है ना अक्सर पूछे जाते हैं। आइए इसे हम लोग थ्री डी माध्यम से समझते हैं। देखो ये कुछ इस टाइप से स्ट्रक्चर होता है, इसे अपने स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे। इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ये अपना हो गया ओवरी, ठीक है। ये दोनों साइड होता है, फीमेल के लेफ्ट और राइट दोनों साइड होता है ओवरी। और ये जो है ओवरी हर एक महीना में एक का प्रोडक्शन करता है, ठीक है, जिसे ओवम में बोलिए या फिर मैं एग यहाँ पे लेकर चल रहा हूँ। और ये जो एग है ये फैलोपियन ट्यूब के द्वारा यूटेरस में आता है। ये कौन सा पोर्शन है बच्चों, यूटेरस, ठीक है, यूटेरस में आता है। और इधर से जो है स्पर्म आता है वेजिना के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है कि यहाँ पे, यहाँ पे देखना, यहाँ पे कट करके फैलोपियन ट्यूब को कट करके टाई कर दिया जाता है ताकि जो एग है वो यहाँ पे आगे नहीं मूव ऑन करे, तो यूट्रस के पास एग नहीं पहुंचता है। लेकिन ड्यूरिंग इंटरकोर्स अगर कोई नॉर्मल मेल है वो इंटरकोर्स करता है तो अगर स्पर्म वेजिना में एजुकुलेट करता है, यानी स्पर्म को पास आउट करता है, तो स्पर्म तो यूटेरस में पहुंच जाएगा, लेकिन स्पर्म आखिर किसके साथ फर्टिलाइज करेगा भाई, यूटेरस में तो एग आया ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे भी फर्टिलाइजेशन होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा सर, फर्टिलाइजेशन यहाँ पे भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब आगे इसे थ्री डी डायग्राम के मदद से समझते हैं कि आगे आखिर कैसे होता है, ठीक है। फिर दोनों कॉन्सेप्ट को मैं आपको रिलेट करके बहुत ही अच्छे तरीका से आपको समझाऊंगा, ठीक है। देखना, ये आप कुछ स्क्रीन पे जो देख रहे हैं ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। एक मिनट, थोड़ा सा पेन मेरे पास रहेगा था। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है बच्चों, ठीक है, आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो आगे मूव ऑन होगा। ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये दो ओवरी है, ठीक है। ये क्या है?
हाँ ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे देखिएगा सारे स्टूडेंट, ठीक है। ये जो दो स्ट्रक्चर है ये क्या है, ये ओवरी है। इसका काम होता है कि हर एक महीना एक, एक को प्रोड्यूस करना, ठीक है। अल्टरनेटिवली सीक्वेंस साइकिल चलता है। अगर एक ये इस मंथ में अगर लेफ्ट वाला ओवरी से एक प्रोड्यूस हो रहा है तो अगला मंथ वाला में राइट वाला ओवरी से एक प्रोड्यूस होगा बच्चों, ठीक है। तो ये यहाँ पे ओवरी का काम होता है एक का प्रोडक्शन करना। तो एक जो है वो कुछ इस टाइप से जो है बाप आ, मतलब फैलोपियन ट्यूब के मदद से, ये जो स्ट्रक्चर है इसे हम लोग फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं, और ये जो स्ट्रक्चर है यूटेरस, यूटेरस में आता है। लेकिन डॉक्टर के द्वारा क्या किया जाता है प्रेगनेंसी को रोकने के लिए, प्रेगनेंसी रोकने का मतलब स्पर्म और स्पर्म और एग को आपस में नहीं मिलने देना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाता है, यहाँ पे कट लगा दिया जाता है फैलोपियन ट्यूब में, और कट लगाकर यहाँ पे जोड़ दिया जाता है, ठीक है, ताकि जो एग हो एग यहीं पे रहे, ठीक है, स्पर्म के पास यूटेरस में ना जाए। आइए इसे थ्री डी डायग्राम के मदद से और अच्छे तरीका से मैं आपको क्लियर करता हूँ। एक मिनट, हाँ आप देख सकते हैं यहाँ से ओवरी से एग रिलीज हुआ, ठीक है। ये क्या है, एग रिलीज है, ठीक है। यहाँ पे फोलिकल्स होते हैं बच्चों, ठीक है। इसका काम होता है कि एग को कैप्चर करना, ठीक है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एग जो है वो कैप्चर हो रहा है, और कुछ इस टाइप से एग को कैप्चर करके वो फैलोपियन ट्यूब के मदद से आगे मूव ऑन करते हैं, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब की मदद से आगे मूव ऑन करते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। और यहाँ से क्या आ रहा है, ये जो छोटा छोटा स्ट्रक्चर है इस टाइप से स्ट्रक्चर, ये स्पर्म आ रहा है, ठीक है। ये क्या आ रहा है, स्पर्म आ रहा है। अब धीरे धीरे देख सकते हैं स्पर्म यहाँ पे पहुंचेगा, और इधर से क्या पहुंच रहा है, इधर से ये जो पीला कलर का स्ट्रक्चर है यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, ये एक यहाँ से पहुंच रहा है। लेकिन हमें तो प्रेगनेंसी को रोकना है, यानी फैलोपियन ट्यूब को काटना है। तो यहाँ पे फैलोपियन ट्यूब को क्या किया जाता है, काट कर टाई कर दिया जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, स्पर्म और एग का मिलन को हम लोग रोक देते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से ट्यूबेक्टोमी हो, होता है। तो जल्दी से एक बार अपन रिकॉल कर लेते हैं कि वैस्कोटोमी किसमें होता है, जल्दी से बताइए, ठीक है। वैस्कोटोमी, वैस्कोटोमी किसमें होता है, तो वैस्कोटोमी सर मेल में होता है। कौन सा ऑर्गन को काटा जाता है बच्चों, वासा डिफरेंस को काटा जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ, ये क्वेश्चन याद होना चाहिए। दूसरा ट्यूबेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी किसमें होता है सर, ट्यूबेक्टोमी फीमेल में होता है, और इसमें हम लोग फैलोपियन ट्यूब को काट कर जोड़ देते हैं, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब को काट कर जोड़ देते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के वीडियो के माध्यम से आप कॉम्प्लेक्स टॉपिक को बहुत ही आसानी तरीका से समझ सकते हैं। और अभी तो जर्नी स्टार्ट हुआ है, बहुत सारा आपको थ्री डी एनिमेटेड वीडियो देखने को मिलेगा। तो चैनल को जब ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और पढ़ाई अपना कंटिन्यू रखिए, है ना।